है आप सभी का मेरे YouTube चैनल technicaldelight में। जैसा कि हम देख रहे हैं WSC Group 3 का कैलकुलेशन का लेवल फर्स्ट का पेपर है ये। तो हमारा ये पहला क्वेश्चन है, इसमें आते हैं estimate the percentage error when actual time is three three minute forty five point five second and observed is three minute forty nine second. जैसे इसमें वास्तविक समय आपको ये दिया हुआ है और अवलोकन समय आपको है तीन मिनट फोर्टी नाइन सेकेंड। तो आप मिनट को क्या करिए, सेकंड में चेंज कर लीजिए। तो इसमें जब आप मिनट को सेकंड में चेंज करेंगे, एक्चुअली होता क्या है कि जो प्रतिशत त्रुटि का मान निकालते हैं आप, वो निकालेंगे आप जैसे actual time minus observe time divided by actual time. Okay, तो इसी फार्मूले में वैल्यू रखेंगे तो आप जो है इस तीन मिनट और फोर्टी फाइव सेकेंड को, तीन मिनट फोर्टी फाइव सेकेंड को जब आप मिनट सेकेंड में चेंज करेंगे तो ये आप निकल के आएगा क्या, two hundred twenty five point five minus, ये एक्चुअल टाइम हो गया, माइनस टू हंड्रेड ट्वेंटी नाइन, ये ऑब्जर्व टाइम हो गया। तीन मिनट फोर्टी नाइन सेकेंड को आप जब चेंज करेंगे सेकेंड में तब divided by two hundred twenty five point five. Okay, और मल्टीप्लाई में आपका परसेंटेज वैल्यू के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, जो आप आंसर कैलकुलेट करेंगे वो आएगा one point five five percent. Okay, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Duplicate ratio of three ratio seven is, जो डुप्लीकेट रेशियो होता है ये आपका, ये डुप्लीकेट रेशियो जो रेशियो में वैल्यू दी हुई होती है उसका स्क्वायर हो जाता है। तो जैसे यहाँ थ्री का स्क्वायर नाइन हो जाएगा और सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन हो जाएगा। ओके, तो option number first is correct answer. चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये कैसे क्वेश्चन कहता है कि the fraction of a boy in class of twelve boy and eighteen girl of a biology is. तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा। Fraction of boys in class of twelve boys, जो फ्रैक्शन पूछ रहा है आपका केवल बॉयज का पूछ रहा है, किससे, टोटल स्टूडेंट कितने हैं क्लास में उससे पूछ रहा है। तो ट्वेल्व तो बॉयज हो जाएँगे और total student boy and girl को मिला के जो स्टूडेंट होंगे वो हो जाएँगे थर्टी। और जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये निकल के आएगा आपका zero point four. Option number first is correct answer. चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दिया है कि सॉल्व, इस चीज़ को सॉल्व करना है आपको और एक्स का मान निकालना है। तो इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे देखिए एक्स माइनस फाइव है, ये थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे आप तो ये क्या हो जाएगा three x plus minus of fifteen. Okay, उसके बाद एक्स माइनस में आ जाएगा ये, फिर ये टोटल बड़ा ब्रैकेट के अंदर इतना आएगा, इधर बाहर में माइनस टू रहेगा, इधर आपकी वैल्यू क्या रहेगी six minus five x. Okay, अब आप माइनस टू का मल्टीप्लाई करें minus two x plus six x minus minus मिलकर प्लस हो जाएगा, फिर minus thirty equal to six minus five x. Okay, तो ये आपका निकल के आएगा nine x equal to thirty six, तो एक्स इक्वल टू हो जाएगा आपका क्या four. That is option number first is your correct answer. चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
Solve eighty three x minus sixty seven y equal to three eighty three और sixty seven x minus eighty three y equal to three sixty seven. तो इसको सॉल्व करना है। तो एक इक्वेशन फर्स्ट, और इसमें क्या करिए, एक्स की वैल्यू को समान करिए, एक वैल्यू को कट करिए। तो इसमें सॉल्व करेंगे जब आप, तो ये निकल के आएगा। जब इसमें मल्टीप्लाई कर दीजिए आप किसका, सिक्सटी सेवन का, और इस वाली इक्वेशन मल्टीप्लाई कर दीजिए किसका, एटी थ्री का। आप कुछ भी कर सकते हैं, दोनों में से वाई की वैल्यू को भी बराबर करके सॉल्व कर सकते हैं, आपको जैसे मन करता है आप वैसे सॉल्व कर लीजिए। तो इसमें हम मल्टीप्लाई करेंगे तो आपकी वैल्यू निकल के आएगी five five six one x minus four four eight nine y equal to, ये आपका आएगा two five six six one, और एक वैल्यू निकल के आएगी फिर five five six one x minus six eight eight nine y equal to three zero four six one. ये माइनस, ये प्लस, ये माइनस, इसको जब सॉल्व करेंगे ये कट है वो कट हो जाएगा। फिर यहाँ पे आएगा two four double zero y equal to four eight double zero, तो ये क्या आएगा, माइनस में फोर एट डबल जीरो आएगा। तो y इक्वल टू आ जाएगा आपका माइनस में टू, तो y का मान आपका टू आ गया, माइनस टू। तो आपको y मिल भी गया, माइनस टू एक ही ऑप्शन में है, लेकिन आप वैल्यू पुट करके y की माइनस टू वैल्यू को किसी भी इक्वेशन पुट करेंगे तो x equal to three and y equal to minus two आ जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दिया है three x minus eight by x equal to two and x की वैल्यू क्या होगी। तो इसमें आपकी x की वैल्यू पूछ रहा है, तो इस वैल्यू को निकालते हैं हम। तो यहाँ पे ये हो जाएगा three x minus eight by x equal to two, ये हो जाएगा आपका three x square minus eight बराबर two x, three x square minus two x minus eight बराबर जीरो।
हम्म।
ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन की फॉर्म में आ गया। तो इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो ये आएगा आपका निकल के थ्री, इन दोनों का जो गुणनफल होता है उससे घटा के ये वाली वैल्यू आनी चाहिए। तो three x square minus eight three six twenty four होगा, तो six x plus four x minus eight बराबर जीरो।
हम्म।
जीरो हो गया।
हम्म।
उसके बाद ये आएगा आपका थ्री एक्स ब्रैकेट में x minus two plus four bracket में एक्स माइनस टू। तो एक्स की कितनी वैल्यू आ गई आपकी, एक आपकी वैल्यू आ गई एक्स इक्वल टू टू और आपका ये थ्री एक्स प्लस फोर, तो three x plus four equal to zero, तो एक्स इक्वल टू यहाँ से आपकी एक वैल्यू आ जाएगी माइनस फोर बाई थ्री।
हम्म।
तो दो वैल्यू आपकी आ गई, तो option number first is your correct answer. चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
ठीक।
ये क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। Area of an inscribed circle in equilateral triangle is 154 square centimetre. Calculate the perimeter of the triangle. देखिए कहता है क्वेश्चन कि कोई एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, इसके अंदर कोई एक सर्कल है, ये इसके अंदर इंस्क्राइब्ड है। तो देखिए सर्कल जो इंस्क्राइब्ड है इसके अंदर, उसका आपको दिया हुआ है एरिया। तो सर्कल का एरिया आपको पता होता है पाई आर स्क्वायर होता है, pi r square equal to one fifty four. अब यहाँ से आप आर कैलकुलेट करेंगे तो आर जब आप कैलकुलेट करेंगे तो इसकी वैल्यू कैसे निकालेंगे, one fifty four divided by three point one four और ये अंडर रूट में आ जाएगा आपका। ओके, तो इसको सॉल्व करेंगे जब आप, तो ये वैल्यू निकल के आएगी आपकी सेवन। थ्री पॉइंट वन फोर की जगह आप ट्वेंटी टू भी ले सकते हैं, ट्वेंटी टू बाई सेवन, तो ट्वेंटी टू और इधर मल्टीप्लाई करेंगे सेवन तो आपको आसानी होगी करने में। तो इससे इसको आप काटेंगे तो सेवन बार टाइम्स कट जाएगा, तो सेवन बाहर आ जाएगा आपका, रेडियस आ जाएगा। जब आपका सेवन रेडियस आ जाएगा तो देखिए जो ये साइड होता है इसका, हर किसी इक्विलेटरल ट्रायंगल में सभी भुजाएं बराबर होती हैं, ए ए। तो देखिए इक्विलेटरल ट्रायंगल में क्या होगा, जो ए होता है वो हो जाता है आपका क्या, R two under root three, ये आपका साइड निकल के आता है जब इक्विलेटरल ट्रायंगल हो अंदर कोई सर्कल इंस्क्राइब्ड हो, इसका फार्मूला होता है। तो रेडियस आपका सात है और ये क्या है टू रूट थ्री, तो यानी क्या आएगा आपका ये फोर्टीन रूट थ्री, यानी इक्विलेटरल ट्रायंगल की ये साइड आ गई। अब इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड आ गई तो पेरीमीटर निकाला यानी परिधि। अब परिधि यानी क्या, जो तीनों भुजाएँ हैं उन सबका सम, तो तीनों भुजाएँ हैं तो इसमें क्या कर देंगे आपका, तीन भुजाएँ सभी समान है तो परिधि तो वही होता है, तो अब थ्री ए हो जाएगा, थ्री इंटू ए, तो इसमें थ्री का गुणा कर देंगे जब आप, तो फोर्टीन थ्री क्या हो जाएगा फोर्टी टू, और रूट थ्री का मान होता है one point seven three two. Okay, जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये आपका निकल के आएगा सेवेंटी टू पॉइंट सेवन के approx. Option number first is your correct answer. Okay, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
यहाँ दिया है find the value without using trigonometric table sine thirty five sine fifty five minus cos thirty five cos fifty five. इससे पहले वाले क्वेश्चन में एक बार इस workshop calculation में ये आया था, मैंने आपको सारे फार्मूले बताए थे। तो ये फार्मूला है कॉस ए प्लस बी का। तो कॉस ए प्लस बी, तो कॉस वैल्यू कितनी है, ये थर्टी फाइव हो गई और प्लस फिफ्टी फाइव, तो कॉस थर्टी फाइव और फिफ्टी फाइव का मान कितना हो गया आपका, कॉस नाइन्टी, और कॉस नाइन्टी का मान होता है जीरो। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Find the length of string flying kite which is at an angle of sixty degree from the ground and seventy five metre above the ground. देखिए ये क्या है कि कोई पतंग उड़ रही है यहाँ से, एबव द ग्राउंड कितना सेवेंटी फाइव है। स्ट्रिंग की आपको पूछा है, ये सिक्सटी डिग्री है, ये आपको वैल्यू पता नहीं है, अननोन है। तो ये आपका ए हो गया पॉइंट, ये बी हो गया, ये सी हो गया। तो साइन सिक्सटी बराबर होता है आपका, साइन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटा कर्ण। तो लंब आपको क्या है, बी सी, कर्ण आपको पता करना है ए बी। अब ए बी इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका, बी सी कितना है सेवेंटी फाइव, और ए बी आपका कित, और आपका बी सेवेंटी फाइव और साइन सिक्सटी का मान कितना हो जाएगा आपका, root three by two, root three by two. तो ये टू ऊपर चला जाएगा, यानी ये वैल्यू निकल के आएगी कितना, one hundred fifty divided by one point seven three two. जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपकी वैल्यू जो निकल के आएगी वो आएगी eighty six point six zero, which is equal to nearly equal to eighty seven. तो option number first is correct answer. चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Find the mean and median of the this value. तो मीन का मतलब होता है औसत, औसत आपको निकालना है, तो सारी वैल्यूज को जब आप ऐड करके उसको जितनी संख्या है उनसे भाग दे देंगे, तो ये three plus two plus six plus three plus three plus one plus one plus two, इसको जब आप ऐड करेंगे तो ये आएगा ट्वेंटी वन। और ये डिजिट्स कितनी हैं टोटल, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ से डिवाइड कर दीजिए आप, तो ये वैल्यू निकल के आएगी कितनी आपकी, टू पॉइंट सिक्स टू फाइव। ये आ गया क्या आपका औसत। तो मीन तो आपको मिल गया। अब आपको क्या चाहिए, मीडियन। तो मीडियन के लिए क्या करना पड़ता है आपको, मीडियन के लिए सबसे पहले इनको एक असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में आप अरेंज करना पड़ता है। तो सबसे पहले अरेंज कीजिए आप, वन है, फिर उसके बाद वन है, फिर उसके बाद क्या है टू है, फिर उसके बाद टू है, उसके बाद थ्री है, तीन बार थ्री है, थ्री है, थ्री है, सिक्स है, और आठ संख्याएँ हैं। तो तीन इधर से छोड़िए, तीन इधर से मिडिल की दो लीजिए, इन दोनों को टू और plus three divide by two equal to कितना हो जाएगा, five divide by two equal to two point five. That is your answer first. चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
What is the probability of getting at most one head when two unbiased coin are toss. मतलब जब आपके पास दो सिक्के हैं उनको आप उछालिए, तो उनको उछालने पे कह रहा है कि कम से कम एक हेड, एक एक हेड तो आना चाहिए। इसकी पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है? देखिए दोनों सिक्के आप उछाले, या तो दोनों आपको हेड हेड मिलेगा, या तो एक सिक्के में हेड मिलेगा एक में टेल मिलेगा, या एक में टेल मिलेगा एक में हेड मिलेगा। तो ये हेड में एटलीस्ट एक में हेड आने की पॉसिबिलिटी कितनी हो गई? तीन हो गई। और टोटल पॉसिबिलिटीज़ कितनी है? चार। तो क्या हो जाएगा इसकी वैल्यू? चार से आप इसको डिवाइड कर देंगे तो ये वैल्यू कितनी निकल के आएगी? Zero point seven five. Option number first is correct answer. चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दिया है if a number is twice another number, एक नंबर दूसरे नंबर का क्या है? दुगना है। And sum of their reciprocal is three by two. देखिए एक मान लीजिए आप नंबर एक्स है, दूसरा क्या हो जाएगा? टू एक्स हो जाएगा। तो रेसिप्रोकल उनका यानी उल्टा, रेसिप्रोकल उनका उल्टा का सम जो है यानी one by x plus one by two x equal to आपको कितना दिया हुआ है? Three by two. जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये कितना निकल के आएगा? Three by two x equal to three by two. तो एक्स की वैल्यू जब यहाँ से आप निकालेंगे तो कितना आ गया आपका? Three by two multiply by two by three cut जाएगा, तो एक्स इक्वल टू क्या आएगा? वन। ओके, एक संख्या आ गई एक्स, तो दूसरी संख्या क्या है आपका? टू टाइम्स है, तो यानी संख्या कितनी हो जाएगी? टू और वन। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दिया है solve for g in the expression eight minus eleven g multiply by minus five plus six g बराबर क्या होगा। तो मतलब जी के लिए आप इस वैल्यू को सॉल्व कीजिए। तो इसको जब आप इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो फाइव का इसमें मल्टीप्लाई कीजिए, फाइव एट जा माइनस फोर्टी प्लस ये हो गया फिफ्टी फाइव प्लस में हो जाएगा माइनस माइनस मिलके इंटू जी और प्लस सिक्स जी बराबर जीरो। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका सिक्सटी वन जी बराबर फोर्टी। तो जी बराबर आपका कितना निकल के आएगा फोर्टी बाई सिक्सटी वन। तो option number first is your correct answer. चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन मिसप्रिंट है। ओके, तो इसमें ग्राफ आपको दिया नहीं है, तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दिया the bending moment at the end of a support of simply support beam is, माने एक सिंपली सपोर्ट कोई सपोर्ट बीम है तो उसके अंत में जैसे लास्ट में एक बेंडिंग मोमेंट होता है, तो जो बेंडिंग मोमेंट होगा लास्ट वाले सेक्शन पे तो वो क्या होगा आपका, ये आपसे पूछा गया है।
तो बेंडिंग मोमेंट क्या होगा आपका, जीरो, क्योंकि लास्ट में कोई चीज़ है तो उसको बेंड करना क्या होता है, एक तरह से बहुत मुश्किल होता है, तो वो ना मात्र के बराबर होता है। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ,
बोले क्या दिक्कत थी?
चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। With a concentrated load at a free end of a cantilever as shown below, the shape of a bending moment diagram is।
hmm.
देखिए जो कैंटिलीवर होता है आपका, जैसे मान लीजिए ये कुछ है जा रहा है आपका, तो कैंटिलीवर ऐसे आपका जो अर्थिंग के लिए बना होता है ये इस तरीके का ये कैंटिलीवर होता है। ओके, तो ये पूछ रहा है कि cantilever the shape of bending moment, तो ये बेंडिंग मोमेंट यहाँ पे जो शेप होता है ये कैसा होता है, ये शेप ट्रायंगुलर है, तो यही option number two is correct answer. चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Calculate the spindle speed required to run at run turn a 20 mm mild steel bar at 30 meter per minute cutting speed. तो स्पाइंडल की स्पीड पूछ रहा है कि अगर कोई 30 मीटर पर मिनट से ये कोई चीज़ें रन कर रही है तो वो कितने मतलब कितने आरपीएम पे मूव करे कि उतने माइल्ड स्टील काट माने रन कर पाए कि काट पाए। तो इसके लिए एक फार्मूला होता है, वेलोसिटी इक्वल टू होता है आपका, जैसे दिया हुआ है आपको एल एन और पाई, ये फार्मूला होता है आपका। तो जहाँ पे ये वेलोसिटी हो गया, या आपका एन आर पी एम हो गया, ये आपका क्या हो गया, लेंथ हो गया, मतलब उस चीज़ का, और पाई कांस्टेंट होता है। तो यहाँ पे आप वैल्यू रखेंगे जब, तो वेलोसिटी आपको कितना दिया हुआ है थर्टी, एल की वैल्यू कितनी क्या दी हुई है आपको ट्वेंटी, लेकिन याद रखिएगा ट्वेंटी किसमें दिया हुआ है, एम एम में दिया हुआ है। इसको चेंज करेंगे मीटर में तो into ten to the power minus three multiply by R P M आपको निकालना है। अब पाई की वैल्यू कितनी है थ्री पॉइंट वन फोर। ओके, तो जब आप इसको एन को सॉल्व, एन को इधर निकालिए, एन बराबर, जब एन बराबर करेंगे आप तो ये निकल कितना आएगा आपका thirty multiply by one thousand, ten to the power minus three नीचे आएगा तो इसका मल्टीप्लाई हो जाएगा एक हज़ार divided by twenty multiply by three point one four. आप इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू निकल के आएगी फोर सेवेंटी सेवन। ओके, तो which is nearly equal to four seventy five. Okay, तो option number two is correct answer. चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Which set of angle है सेम ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो। किसमें ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो, कहने का मतलब ये है कि साइन थीटा में कोई वैल्यू है, जैसे इसका मान मान लीजिए वन है, तो कॉस में उसी का मान वन किस में होता है, तो आपको पता है साइन जीरो का मान क्या होता है, जीरो होता है, और कॉस में नाइन्टी का मान जीरो होता है, और साइन नाइन्टी का मान वन होता है और जीरो कॉस जीरो का मान वन होता है। तो उसी तरीके से पूछ रहा है इसमें गिवन फिगर में गिवन जितने भी ऑप्शंस दिए हुए हैं तो इसमें किन दो आइडेंटिटीज का मान इक्वल होता है। ओके, तो देखिए साइन थर्टी और कॉस सिक्सटी इन दोनों का मान इक्वल होता है। साइन थर्टी का मान होता है वन बाई टू और कॉस सिक्सटी का भी मान होता है वन बाई टू। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
If one side of a square is increased by 10%, another side of square is in, decreased by 10%, then what will be the net effect on area of square? देखिए एरिया ऑफ स्क्वायर को निकालने के लिए इसको कई तरह तरीके हैं, लेकिन हम जिस तरीके पे बात करेंगे रेशियो मेथड पे बात करेंगे। जैसे स्क्वायर का एरिया क्या होता है, साइड का स्क्वायर ए स्क्वायर होता है। अब देखिए side of square is increase by ten percent one side, जैसे एक था मान लीजिए कोई, कोई वैल्यू है, मान लीजिए कोई वैल्यू है दस है मान लीजिए, अब टेन परसेंट इंक्रीज किए तो ये दस से ग्यारह हुई होगी, दस का टेन परसेंट वन और फिर टेन प्लस वन अलग ग्यारह हो गया। एक में डिक्रीज हुआ तो पहले तो दस था और डिक्रीज हो कितना हुआ होगा, नाइन हुआ होगा। अब देखिए मल्टीप्लाई कर दीजिए इन दोनों का, ये हो गया नाइन्टी नाइन और ये हो गया हंड्रेड। तो इनके बीच में डिफरेंस कितने का है, वन का। किस पे डिफरेंस है वो, हंड्रेड पे है। तो परसेंटेज में आप इसको चेंज करिए तो हंड्रेड से हंड्रेड कट गया, तो वैल्यू क्या होगी, एक परसेंट का जो होगा वो क्या होगा, डिक्रीज होगा, क्योंकि वैल्यू डिक्रीज कर रही है यहाँ पे। ओके, कमी हो रही है क्योंकि एक की कमी हो रही है ना यहाँ पे। Okay, option number two is correct answer. चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। The difference between length and breadth of a rectangle is 23 metre. If its perimeter is 206 metre then its area is. तो इसका एरिया क्या होगा, देखिए लेंथ एंड ब्रेथ के बीच का डिफरेंस, जैसे मान लीजिए L minus B equal to दिया है कितना आपको, 23 दिया है, पेरीमीटर दिया हुआ है आपको कितना, तो यानी पेरीमीटर क्या होता है रेक्टेंगल का, टू ब्रैकेट में एल प्लस बी बराबर 206। तो एल प्लस बी हो जाएगा आपका क्या, टू से डिवाइड कर देंगे वन जीरो थ्री हो जाएगा। तो ये फर्स्ट इक्वेशन मानिए, ये सेकंड इक्वेशन मानिए आप। अब इन दोनों को जब सॉल्व करेंगे तो एल माइनस बी बराबर ट्वेंटी थ्री जोड़ देंगे, कट जाएगा, टू एल बराबर ये वन हंड्रेड थ्री और ट्वेंटी थ्री को जब आप ऐड करेंगे तो ये आएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स। तो एल बराबर जो आएगा आपका वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स को डिवाइड कर देंगे टू से तो ये आएगा आपका सिक्सटी थ्री। ओके, अब एल की वैल्यू को किसी एक इक्वेशन में पुट कर दीजिए आप। अब किसी एक इक्वेशन में जब आप पुट कर देंगे तो बी का मान निकल जाएगा, जैसे एल माइनस बी बराबर ट्वेंटी थ्री है, तो आपको एल का मान पता चल गया, माइनस बी बराबर क्या हो जाएगा आपको ट्वेंटी थ्री माइनस सिक्सटी थ्री, तो कितना निकल के आएगा फोर्टी, माइनस में माइनस माइनस कट गया, बी बराबर फोर्टी हो गया। अब देखिए क्षेत्रफल निकालने के लिए क्या होता है, क्योंकि आपको पूछ रहा है आयत, इसका क्षेत्रफल पूछ रहा है आयत का, तो आयत का क्षेत्रफल है लेंथ इंटू ब्रेथ, लंबाई गुणे चौड़ाई। तो आपकी एक वैल्यू निकल गई लेंथ सिक्सटी थ्री और ब्रेथ निकल गई फोर्टी। जब दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे आप तो जो आपका आंसर निकल के आएगा टू फाइव टू जीरो। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
What is the frictional force on a twenty K G box figure below. देखिए क्वेश्चन पूरा है नहीं क्योंकि फिगर यहाँ पे आपको नहीं दिया गया है। ओके, तो ये क्वेश्चन भी चलते हैं क्रॉस कर लीजिए। बाकी आंसर इसका 137.3 है जो कि आपको रिमेंबर रखना है। अगर क्वेश्चन आ जाता है तो आपको टिक करना पड़ेगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। What is the moment of inertia about its centre of gravity of a 7.5 K G thing if the thing a length thing's length is 35 centimetre and its radius of gyration is 50% of its length. देखिए यहाँ पे कह रहा है रेडियस ऑफ गायरेशन जो आपको दिया हुआ है वो आधा दिया हुआ है। ओके, तो रेडियस ऑफ गायरेशन जो है वो के को रिप्रेजेंट करेंगे हम, तो वन बाई टू, तो radius of gyration fifty percent of its length, तो लेंथ आपको दिया है कितना 35, तो इसका आधा करेंगे तो कितना आ जाएगा 17.5। ओके, और जो हमारा इनर्शिया बराबर होता है आई बराबर हो जाएगा आपका एम इंटू के स्क्वायर। तो एम की वैल्यू क्या दी हुई है आपको 7.5, सेंटर ऑफ ग्रेविटी एम की वैल्यू दी हुई है, और के की वैल्यू आपने निकाली ली 17.5, और उसका के का स्क्वायर हो जाएगा आपका। और जब के का स्क्वायर होगा, लेकिन यहाँ पे देखिए आपको सेंटीमीटर में दिया हुआ वैल्यू, इसको मीटर में चेंज करने के लिए ten to the power minus four से आप मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको, क्योंकि स्क्वायर है। और जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये आपका निकल के आएगा zero point two three zero K G metre square. तो option number first is your correct answer. चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। In given figure given below what is related to, इसमें क्या रिलेटेड होगा, तो फिगर तो यहाँ दिया नहीं है, तो इसमें क्या है, सबसे पहले टेंशन होगा, कंप्रेशन होगा, हार्डनेस होगा, कैंटिलीवर होगा। ऑप्शन नंबर 4 यहाँ पे क्या होगा आपका करेक्ट आंसर, करेक्ट आंसर है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। The favourite game among 50 student, football में 35, रग्बी में 10, बास्केटबॉल में 3 एंड वॉलीबॉल में 3। In pie chart angle of sector represented rugby. अब रग्बी में देखिए आपको कितने 10 लोग खेल रहे हैं और जो 50 खिलाड़ी हैं आपके वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं कितने एंगल को, 360 डिग्री को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ओके, तो एक खिलाड़ी कितने डिग्री को रिप्रेजेंट करेगा, 360 बटे फिफ्टी। अब रग्बी में 10 हैं तो गुणे मल्टीप्लाई क्या कर देंगे आप, 10 से गुणा कर देंगे, तो ये जो आंसर निकल के आएगा वही होगा क्या, उतने डिग्री रग्बी खिलाड़ी रिप्रेजेंट कर रहे होंगे किसी पाई चार्ट में। तो जब आप इस वैल्यू को सॉल्व करेंगे तो ये आपका निकल के आएगा क्या, 72। तो option number third is your correct answer. चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
दिया what is the difference between literate male and literate female if total number of इतना सी फिगर बिलो। अब देखिए यहाँ फिगर तो दिया नहीं है, तो नहीं तो अगर आपको कोई पाई चार्ट दिया रहता तो उससे आप आंसर निकाल लेते। तो यहाँ पे क्वेश्चन का आंसर मतलब क्वेश्चन का चित्र नहीं दिया हुआ है, तो ये क्वेश्चन तो इनकरेक्ट है, लेकिन यहाँ पे जो आंसर है इसका वो आंसर आपको कितना दिया हुआ है, फाइव थाउजेंड। ओके, तो क्वेश्चन तो है नहीं कंप्लीट, तो इसको छोड़ देते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दिया है find the mean in the number, mean निकालना है, ठीक है। मीन यानी सबको जोड़ेंगे और सबको जोड़ के क्या करेंगे, जितनी संख्या है उसे डिवाइड कर देंगे, यानी औसत। अब औसत निकालने के सबको जोड़िए आप, nineteen plus twenty one plus eighteen plus seventeen plus eighteen plus twenty two plus forty six, और सबको जब आप जोड़ेंगे तो ये आपका आएगा one sixty one divided by संख्याएँ कितनी है सात, तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये निकल के आएगा आपका ट्वेंटी थ्री आंसर। तो option number first is your correct answer. चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Find the median in number. अब इसमें मीडियन निकालना है, तो मीडियन निकालने के लिए हम क्या करते हैं, किसी इसको असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करते हैं सबसे पहले। तो इसको आप अरेंज कीजिए सबसे पहले सेवनटीन, फिर एटीन, फिर एटीन, दो बार है आपका एटीन, फिर उसके बाद नाइनटीन, फिर उसके बाद ट्वेंटी वन, फिर उसके बाद ट्वेंटी टू, उसके बाद फोर्टी सिक्स। तो कितनी संख्या है, सात हैं, तीन इधर छोड़िए, तीन इधर छोड़िए, सेंटर वाला पार्ट क्या है नाइनटीन, तो नाइनटीन ही आपका मीडियन हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। What will the centre of gravity of a T section shown in figure below. Figure तो इसका भी नहीं दिया हुआ है, तो फिगर नहीं दिया तो क्वेश्चन इनकम्प्लीट है, तो ये क्वेश्चन भी गलत है, लेकिन इसका जो आंसर है वो option number A correct answer है। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Total surface area of cylinder shown in figure given below. तो टोटल फिगर तो पता नहीं है, लेकिन फिगर दिया नहीं है, लेकिन total surface area of cylinder आपको पता होता है, formula two pi R bracket में आर प्लस एच होता है। तो option number two is correct answer. चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दिया है in a engine cylinder figure below volume between piston at B D C and piston at T D C is called. तो फिगर तो यहाँ भी नहीं दिया हुआ है, तो इसका आंसर क्या है आपका स्वेप्ट वॉल्यूम। ओके, तो इसी के साथ हमारा कैलकुलेशन का लेवल फर्स्ट कंप्लीट हो गया। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें, जो आपके CITS exam के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। धन्यवाद।